Hello friends, आप सभी का न्यू वर्ल्ड टेक में स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे आईओसीएल में आई भर्ती 2020 की। जी हां दोस्तों, इंडियन ऑयल की तरफ से लेटेस्ट रिक्रूटमेंट का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। टोटल वैकेंसी जारी की गई है 404। जी हां दोस्तों, 404 टोटल वैकेंसी जारी की गई है। मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। Qualification 10, 12, diploma, graduate pass मांगी जा रही है। अगर आपके पास कोई भी क्वालिफिकेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया की जॉब है, किसी भी राज्य में आप रहते हो भारत में, चाहे राजस्थान, गुजरात, यूपी, पंजाब, हरियाणा, तो आप सभी कैंडिडेट्स ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों इस भर्ती की पूरी जानकारी आपको मिलेगी, स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे कैसे आपको अप्लाई करना है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि आपके सभी दोस्तों को भर्ती की जानकारी हो और वो भी अप्लाई कर सके। रोजाना लेटेस्ट रिक्रूटमेंट, सरकारी नौकरी खबर पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे लाल बटन को दबा करके और घंटी का बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि नोटिफिकेशन आपको रोजाना मिल सके। तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं आईओसीएल में आई, इंडियन ऑयल में आई भर्ती की। जी हाँ दोस्तों, बड़ी भर्ती है, वेरियस कैटेगरीज में जारी की गई है। आप जैसा कि देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है इंडियन ऑयल की तरफ से। आपको सीधा हमारी वेबसाइट पर लेके चलते हैं जहां पर हम आपको बताएंगे भर्ती की पूरी जानकारी के बारे में। वेबसाइट पर आने के लिए आपको गूगल में सर्च करना होगा W W W dot tips viral buzz dot X Y Z. जैसे ही आप गूगल में सर्च करेंगे आप सीधा हमारी वेबसाइट पर आ जाएंगे और इस वैकेंसी के अलावा भी काफी सारी बम्पर वैकेंसीज हैं, उनकी जानकारी लेके आप आवेदन भी कर सकेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की नई वैकेंसी की जो निकाली जा रही है इंडियन ऑयल की तरफ से। ट्रेड अप्रेंटिस और टेक्नीशियन अप्रेंटिस की वैकेंसी है। टोटल 404 पदों पर वैकेंसीज हैं। ऑनलाइन आवेदन मांगे जा रहे हैं। ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट 18 से 24 साल है। उसके अलावा आयु सीमा में छूट है अगर आप रिजर्व कैंडिडेट्स हैं, अगर आप एस सी, एस टी या फिर ओबीसी के कैंडिडेट्स हैं तो। और education qualification 10, 12th, ITI, diploma या फिर ग्रेजुएट अगर आप पास है रिलेवेंट डिसिप्लिन में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन करने की पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई है, कैसे आपको वेबसाइट पर जाना है, Official Website पर जाकर के आपको अप्लाई कैसे करना है, कैसे आपको फॉर्म भरना है, कैसे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, कैसे आपको पेमेंट करना है, तो यहाँ पर सारी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी। 21 मार्च से ऑलरेडी आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। 10 अप्रैल 2020 लास्ट डेट है आवेदन करने की। आवेदन करने का लिंक यहाँ पर है नोटिफिकेशन के साथ में। तो ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन। दोस्तों यहाँ पर आपकी एग्जाम भी होगी, एग्जाम के सेंटर के रिगार्डिंग यहाँ पर पूरी जानकारी भी दे रखी है। तो अधिक जानकारी के लिए आप इस नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ ले। यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज कितनी कितनी वैकेंसीज है, कब से कब तक आवेदन चलेंगे, एक्स वाई जेड सारी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थी लेटेस्ट रिक्रूटमेंट की अपडेट। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।